Welcome to our YouTube channel PHARMACIAN. जैसे कि PHARMACIAN आपको प्रोवाइड कर रहा था जी पैट फ्री क्लासेस, तो आज हम पढ़ने जा रहे हैं एडवर्स ड्रग इफेक्ट के बारे में। तो एडवर्स ड्रग इफेक्ट होता क्या है? सिंपल सी बात है, एक ऐसा अनडिजायरेबल इफेक्ट जो हमको नहीं चाहिए। किसी भी ड्रग का दो इफेक्ट होता है, एक थेराप्यूटिक इफेक्ट और दूसरा एडवर्स इफेक्ट। तो थेराप्यूटिक इफेक्ट जो हमको चाहिए और एडवर्स इफेक्ट जो हमको नहीं चाहिए, ठीक है। तो एडवर्स ड्रग इफेक्ट बहुत सारे यहाँ पे कुछ कुछ इसमें टर्म्स होते हैं, ठीक है। आपको चार याद रखने हैं अल्फ़ाबेट के हिसाब से, A B C D. A से आयुगमेंटेड, बी से बिजारे, सी से क्रोनिक एंड डी से डिलेड, ठीक है। तो हम सबके बारे में एक एक करके डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले होता है हमारा आयुगमेंटेड फार्माकोलॉजिकल इफेक्ट। ये सब हमारे ए डी आर एस के टाइप हैं, मतलब बोल सकते हो कि ये सब हमारे एडवर्स ड्रग इफेक्ट, ठीक है। तो आयुगमेंटेड क्या होता है? ये हमारा डोज डिपेंडेंट होता है, ठीक। मीन्स अगर हम कोई भी ड्रग का डोज ले रहे हैं तो उस कंडीशन पे ऐसा हमारा क्या हो सकता है, डेवलप हो सकता है। तो सबसे पहले साइड इफेक्ट। साइड इफेक्ट आपको पता है कि एक अनवांटेड इफेक्ट होता है थेराप्यूटिक डोज पे, ठीक है। मीन्स सिंपल सा लॉजिक है, अगर हम, अगर मान लो कोई दो पर्सन है, उसको हम एक ही डोज दिए दवाई का, ठीक, वही जो थेराप्यूटिक डोज है, मान लो सिक्स फिफ्टी एम जी है तो सिक्स फिफ्टी जितना भी है, फिर भी उसके बॉडी के हिसाब से उस अलग अलग साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं। या तो एक पहला पर्सन ठीक हो गया, दूसरा उसको साइड इफ़ेक्ट हो गया, ठीक, तो इसको हम बोलते हैं साइड इफ़ेक्ट। ये थेराप्यूटिक डोज पे होता है। अगर हमने उस पर्टिकुलर ड्रग का ओवरडोज ले लिया, मतलब मान लो हमको लेना था टू हंड्रेड एम जी, हमने ले लिया टू फिफ्टी एम जी, तो सिंपल सी बात है उसका टॉक्सिक इफेक्ट देखने को मिलेगा। तो toxic effect is unwanted effect due to the overdose. Intolerance किसको बोलते हैं? टॉक्सिक इफेक्ट एक थेराप्यूटिक डोज। ये जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, इंटॉलरेंस का मतलब कोई भी दो पर्सन है यहाँ पे, इसको भी हमने वही थेराप्यूटिक डोज पे मेडिकेशन दिया, इनको भी, ठीक है। तो क्या होता है, अपने बॉडी के अकॉर्डिंग इस पे थेराप्यूटिक डोज पे थोड़ा सा कुछ टॉक्सिक इफेक्ट शो हो गया, जबकि इस पर्सन पे कोई इफेक्ट शो नहीं हुआ, तो ये हमारा होता है इंटॉलरेंस। सेकेंड थिंग हम बात कर लेते हैं बिजारे इफेक्ट के थ्रू। बिजारे जो नॉट डोज डिपेंडेंट होता है, याद रखना ऑगमेंटेड डोज डिपेंडेंट होता है, नॉन डोज डिपेंडेंट होता है, ठीक। नॉन डोज डिपेंडेंट है मीन्स हमारे इम्यून सिस्टम या फिर, अ, हमारे ही थ्रू कुछ यहाँ पे एडवर्स ड्रग रिएक्शन देखने को मिलेंगे। तो पहला होता है ड्रग एलर्जी। सिंपल सी बात है, ड्रग का अगर एलर्जी हो रहा है तो वहाँ पे हमारा इम्यून सिस्टम रिस्पॉन्सिबल होता है। तो abnormal response mediated by the immune system to a drug या फिर फॉरेन एंटीजन। आपको यहाँ पे याद रखना है कि ड्रग का जो एलर्जी है वो एक इम्यून सिस्टम के थ्रू हो रहा है। और दूसरा, management of a type B adverse drug reaction is withhold the dose and avoid in future. क्या कर सकते हैं हम बिजारे को, अगर हमको इस इफेक्ट को क्या करना है, रिड्यूस करना है, तो या तो हमको अवॉइड करना चाहिए उस ड्रग को फ्यूचर में, या तो फिर हम उसका जो डोज है उसका रिडक्शन कर सकते हैं।
ये क्वेश्चन हमारा पूछा गया था कि अगर हमको बिजारे इफेक्ट नहीं चाहिए तो हम क्या कर सकते हैं, तो सिंपल सी बात है हम उसको अवॉइड कर सकते हैं फ्यूचर में। यहाँ बहुत सारे टाइप हैं यहाँ पे एलर्जिक रिएक्शंस की, दो तरह के होते हैं वैसे तो, एक ह्यूमोरल दूसरा सेल मीडिएटेड। तो जो ह्यूमोरल रहता है है ना, उसमें बहुत सारे एंटीबॉडी इन्वॉल्व होते हैं, I G E, I G G, I G M, I G A, I G D, ठीक है। तो वहाँ पे हमारे तीन जो एंटीबॉडी है वो इन्वॉल्व है। तो सबसे पहला होता है टाइप वन हाइपर सेंसिटिविटी, ठीक है, इसको हम एनाफाइलेक्टिक रिएक्शन बोलते हैं, जिसमें आई जी ई एंटीबॉडी हमारे रिस्पॉन्सिबल होता है। दूसरा होता है टाइप टू हाइपर हाइपर सेंसिटिविटी, जिसको हम ब्लड साइटोलाइटिक रिएक्शन बोलते हैं। आपको ये सब याद करना पड़ेगा, ब्लड साइटोलाइटिक रिएक्शन, इसको ए बी सी से याद रख सकते हैं आप, A B C and D से, ठीक है। तो ब्लड साइटोलाइटिक ये आई जी जी और आई जी एम एंटीबॉडी की वजह से होता है, ये आपको याद रखना है। टाइप थर्ड हाइपर सेंसिटिविटी जो है कॉम्प्लेक्स एंटीजन एंटीबॉडी मेडिएटेड जब कोई रिएक्शन होता है तो यहाँ पे हमारा आई जी जी एंटीबॉडी रिस्पॉन्सिबल होता है। और दूसरा होता है सेल मेडिएटेड, मीन सेल के थ्रू, तो इसको हम बोलते हैं डिलेड हाइपर सेंसिटिविटी रिएक्शन, है ना, या फिर टाइप फोर हाइपर सेंसिटिविटी। आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि टाइप फोर हाइपर सेंसिटिविटी किस एंटीबॉडी की वजह से होता है, तो आपको बताना पड़ेगा या किसके टी लिम्फोसाइट्स के वजह से होता है, ठीक। अब हमने क्या पढ़ लिया, आयुगमेंटेड पढ़ लिया, हमने बिजारे पढ़ लिया, अब हम पढ़ेंगे यहाँ पे क्रोनिक एंड डिलेड, ठीक है। तो क्रोनिक इफेक्ट क्या होता है, duration depend adverse effect on prolong treatment. अगर आप क्या कर रहे हैं, किसी एक पर्टिकुलर ड्रग को लंबे समय से ले ही रहे हैं, ले रही हैं, तो सिंपल सी बात है उसका एडवर्स इफेक्ट आपको देखने को मिलेगा। तो फिर आता है आपका डिलेड इफेक्ट। डिलेड इफेक्ट क्या होगा, आप अभी कोई ड्रग ले रहे हैं, आपको अभी तो उसका एडवर्स ड्रग इफेक्ट नहीं मिलेगा, लेकिन बाद में, बाद में जब आप उस, उस ड्रग को स्टॉप करेंगे उसके बाद आपको एडवर्स इफेक्ट देखने को मिल सकता है। तो adverse effect long time after stopping the drug.